नमस्कार, आप देख रहे हैं दर्पण न्यूज और मैं आपके साथ आकांक्षा शर्मा। दर्शकों, सुंदरता नारी का गहना होता है और उसमें चार चाँद तब लग जाते हैं जब नारी श्रृंगार करती है। श्रृंगार करना एक कला है। आमतौर पर देखा जाता है कि ग्लैमर जगत में श्रृंगार यानी कि मेकओवर एक अभिन्न हिस्सा है। जितनी भी प्रसिद्ध अभिनेत्रियाँ और मॉडल्स हुई हैं, उनकी अदाकारा के साथ साथ मेकअप का भी एक बड़ा महत्व रहा है। आइए आज हमारे साथ स्टूडियो में ऐसी एक मेकओवर आर्टिस्ट ऐना सोलंकी मौजूद हैं। आयना जी, आप हमारे स्टूडियो में आए, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you.
अच्छा आयना जी, मेरा पहला सवाल आपसे ही रहेगा कि एक मेकओवर आर्टिस्ट का रोल क्या रहता है किसी भी ग्लैमर इंडस्ट्री में?
ईश्वर के बाद ब्यूटिशियन का ही वो रोल होता है जो बिना सर्जरी के सुंदर को और सुंदर बनाता है।
जी। अच्छा, मेरा दूसरा सवाल ये है आपसे कि आपको मेकओवर आर्टिस्ट बनने के लिए प्रेरणा कब से मिली? किसने आपको प्रेरणा दी है मेकओवर आर्टिस्ट बनने की?
मेकअप आर्टिस्ट की प्रेरणा तो मुझे नहीं पता है मुझे किसने दी, क्योंकि मैं बचपन में मेकअप करने का बहुत शौक़ था। मेरे घर में मेकअप करने वाला कोई नहीं था।
अच्छा। जी।
उस टाइम पे तो आज से मैं अगर बोलूँ तो 20-25 साल तो हमारे घर की लड़की क्या पार्लर का काम करेगी, बहुत बहुत था।
बिल्कुल बिल्कुल बोला जाता था जी।
डांस नहीं करेगी, पार्लर का काम नहीं करेगी, हम लोगों में नहीं होता। पर मम्मी का जैसे ही बाहर जाना होता था और उनकी एक लिपस्टिक से मैंने पूरा अपना मेकअप करना होता करना होता था।
अच्छा अच्छा, मदर भी आपकी सपोर्ट नहीं करती थी मेकअप के लिए?
नहीं, मेकअप आर्टिस्ट मेकअप में कोई सपोर्ट नहीं करता था, था।
आप, आपकी रुचि मतलब बचपन से ही थी कि आपको मेकओवर आर्टिस्ट बनना है?
बचपन से ही था कि हाँ, जैसे मूवी वगैरह देखकर कि हाँ भी मुझे भी तैयार होना है और लोगों को तैयार करना है, तो एक पैशन था, शौक़ था।
जी। जी।
तो उसी पैशन को मैंने इसी लाइन में वो आगे और काम।
आगे बढ़ाया और अभी तक आप वो पैशन अपना जारी रखा हुआ है आपने और अवार्ड्स भी जीते हैं आपने, हमने सुना है।
हाँ जी, ज़रूर जीते हैं।
अच्छा, आपको बॉलीवुड की मशहूर अदाकारा उर्मिला मातोंडकर और महिमा चौधरी से बेस्ट मेकओवर आर्टिस्ट का अवार्ड मिला है, तो क्या फीलिंग रही आपकी उस टाइम पे?
मेरी फीलिंग बहुत ही औसम रही। सबसे ज़्यादा मुझे इस बात का लगता है कि हाँ, मेरे फैमिली वालों को लगता था कि हाँ, मेकअप आर्टिस्ट कोई अच्छे नहीं होते हैं। तो मैं कह दूँ, चाहे ऐसा नहीं है, मेकअप आर्टिस्ट भी बहुत अच्छे होते हैं भाई, मेकअप की लाइन भी बहुत अच्छी होती है। मैंने भी अपना एक नाम कमाया, एक अवार्ड दिए, तो उनका भी नाम रोशन करा है, आगे और लड़के भी नाम रोशन करेंगे करेंगे।
जी। अच्छा, इसमें आपकी फैमिली आपको सपोर्ट करती है? मतलब आपके हस्बैंड होंगे और आपकी सासू मॉम है, फादर हैं, वो सब लोग आपको अब तो करते होंगे ना?
मेरे इन-लॉज बहुत सपोर्ट मेरे इन-लॉज बहुत सपोर्ट करते हैं।
आपको अब तो करते होंगे ना?
मेरे उल्टा हस्बैंड की फुल सपोर्ट से ही मैं आज इस लेवल तक पहुंची हूँ।
अच्छा, इन लॉज की बात हुई है तो अब आपकी प्रोफेशनल लाइफ के तो बारे में हमने चर्चा कर ली, अब पर्सनल लाइफ में थोड़ा सा आते हैं, थोड़ा सा दिलचस्पी दिखाते हैं कि आप एक बहू भी हैं, आप एक वाइफ भी हैं और एक, एक माँ भी हैं, तो एक मेकओवर आर्टिस्ट के साथ साथ आपकी जो पर्सनल लाइफ है, आप दोनों को कैसे मैनेज करते हो?
एक इवेंट वाला बहुत चीज़ें मैनेज करता है, ठीक है।
जी, तो बिल्कुल सच बात।
तो मैं ये कह सकती हूँ कि मैं अपनी लाइन में या मैं अपनी लाइफ में एक इवेंट वाली हूँ, जिसे मुझे सारी चीज़ें बराबर मैनेज करनी है।
जी। जी।
इसीलिए मैंने स्टूडियो ना करके, जब तक मेरा बच्चे बड़े नहीं होते हैं, स्टूडियो ना करके फ्रीलांसर में मैंने लाइन चूज़ करी, ताकि मैं सीज़न टाइम पे अपना प्रोफेशन दे सकूँ और ऑफ सीज़न अपना फैमिली को टाइम दे सकूँ, ताकि उन्हें भी लगे कि ऐसा नहीं है कि अपने काम पे ही रहती है ये हमेशा।
अच्छा, आप फ्रीलांस वर्क भी करती हैं?
मैं फ्रीलांस वर्क ही करती हूँ। मैं
ओके ओके ओके। अच्छा, अ, अभी कोविड का पीरियड आया तो उस टाइम तो बहुत उतार चढ़ाव हुए थे, तो उस टाइम कैसा चला सब कुछ?
उस टाइम प्रॉब्लम हुई, बहुत प्रॉब्लम हुई फ्रीलांस उसमें, क्योंकि सबसे ज़्यादा तो आपका लोग जब शादियाँ बंद हो गई तो हम लोग का भी काम बंद हो गया। पर फिर भी लोगों ने, मैंने ऑनलाइन क्लासेस स्टार्ट करी, उसमें थोड़ा सा ये लोगों को जागरूक बने रहे, थोड़ा सा ऑनलाइन का काम होता रहा, थोड़ा थोड़ा फिर भी होता रहा काम।
अच्छा, अ, हमने सुना है, अ, ऐना जी कि आपकी जो मेकअप क्लासेस है वो आप बच्चों को उसमें सिखाती हैं सब कुछ और अच्छे से गाइड करती हैं सब बच्चों को, तो आप अपनी क्लासेस के बारे में थोड़ा सा हमें विशेष तौर पे बताइए।
मैं जब भी ऑफ सीज़न होता है, फाइव डेज़ की, टेन डेज़ की, वन मंथ की अपनी क्लासेस लगाती हूँ।
जी।
उसमें गर्ल्स, बच्चे, इवन मैरिड लड़कियाँ भी खूब, मैरिड लेडीज़ भी खूब आती हैं, खूब सीखती हैं।
जी।
और
अच्छा, उसमें उत्साह रहता है उन लेडीज़ों में ये सब कुछ आगे बढ़ने का?
हाँ, मैं मैं एक्चुअली मैं नॉर्मली वो बोर होके नहीं सिखाती और मैं बेसिकली उस पर थीम पे नहीं जाती हूँ कि आपको ये नंबर पे जाना है, ये नंबर पे काम करना है। मैं स्किन देखो, हम नॉर्मली जेन्युइन लोगों पे काम करते हैं, ना कि मॉडल्स पे। मॉडल्स और एक्ट्रेस की स्किन फिर भी अच्छी होती है, जेन्युइन पे काम करो ना, तब आपको पता चलता है कि एक्चुअली स्किन प्रॉब्लम होती कितनी है।
जी। मतलब, अ, आपको जो शेड्यूल रहता है वो बहुत हेक्टिक रहता होगा इस चीज़ में तो।
बहुत सीज़न टाइम पे तो बहुत ही हेक्टिक रहता है।
तो फिर, अ, पर्सनल लाइफ पर आएंगे कि आप फिर घर पे कैसे मैनेज करते हो? बच्चे को फिर पढ़ाना भी होता है, फिर उसको स्कूलिंग भी देखनी पड़ती है, सब कुछ देखना पड़ता है, सब कुछ कैसे मैनेज करते हो आप?
अब मैं कह अब मैं कह तो कह तो रही हूँ, एक इवेंट वाला भी सब चीज़ों के लिए सब चीज़ हायर करता है, तो मैं भी एक चीज़ें मैनेज करती हूँ कि हाँ इसका ये काम है, इसको ये काम करना है।
करते हो आप? बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ, वो टाइम टाइम पे फ़ोन चलता रहता है कि आपने ये काम पूरा कर लिया। और इसमें सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट रोल रहता है मेरे हस्बैंड का, बहुत सपोर्ट करते हैं और मुझसे ज़्यादा तो वो सारा मैनेज देखते हैं कि हाँ ये काम हो गया, अभी अब ये काम मैं देख लूँगा, अब आप अपना काम करिए।
जी बिल्कुल। अच्छा, ये बहुत अच्छा रहता है कि जहाँ पर हस्बैंड अगर आपको सपोर्ट करने लग जाए तो आपको काम में और अच्छा मन भी लगता है और टेंशन फ्री भी रहती है थोड़े से।
टेंशन सबसे ज़्यादा आप टेंशन फ्री रहते हो।
जी। अच्छा, महिलाएं ही नहीं, आजकल पुरुष भी जागरूक हो रहे हैं सुंदरता को लेकर, ये बहुत अच्छी बात है। इसके बारे में थोड़ा विस्तार से बताइए हमारी जनता को।
भाई आजकल जब हर काम में लड़कियां आगे हैं तो लड़के क्यों नहीं?
जी बिल्कुल।
ठीक है, जब लड़कियां चूज़ करती हैं हाइट पर्सनैलिटी में हर चीज़ में कि लड़के सुंदर होने चाहिए, तो भैया लड़कों को भी अपनी केयर बराबर करनी चाहिए, बढ़ता बढ़ना भी चाहिए।
क्रेज बढ़ता जा रहा है अब लड़कों में भी मेकअप का।
और मैंने देखा है कि लड़के भी सैलून में जाते हैं और थ्रेड अपना थ्रेड बनवा रहे हैं, वैक्सिंग करवा रहे हैं और हेयर स्टाइलिंग ले रहे हैं, तो आपने तो ये किया ही होगा, तो आप थोड़ा बताइए इसके बारे में।
मैं मोस्टली तो ओनली फीमेल का करती हूँ, पर मेरे एक दो जो बहुत क्लोज़ हैं मेल का रहता है, वो मुझसे सजेशन ज़रूर लेते हैं क्या करवाएँ कैसे कराएँ। रहता है वैक्सीन का रहता है, मैनिक्योर पेडिक्योर का रहता है, इवन जैसे ब्राइडल पैकेज चलते हैं ऐसे ग्रूम पैकेज भी चलते हैं प्रॉपर पूरे पूरे।
स्किन की केयर अभी आगे भी जारी रहेगी। आगे जो ऐना जी हैं हमें जो डेली रूटीन की जो स्किन को हम केयर करेंगे उसके बारे में बताएंगे विस्तार से। तब तक के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए दर्पण न्यूज़। ब्रेक के बाद आपका स्वागत है, हमारे साथ हैं ऐना जी। अच्छा ऐना जी, ये बताइए कि पर्सनल केयर के बारे में थोड़ा सा हमें विस्तार से बताइए और हमारे दर्शक जानना चाहते हैं कि अपनी त्वचा की केयर करने के लिए उन्हें क्या करना चाहिए।
अपनी त्वचा की केयर के लिए आपको सी टी एम यूज़ करना चाहिए। अब लोगों को, अधिकतर लोगों को सी टी एम भी नहीं मालूम है, नहीं पता होती है।
नहीं पता होगा। जी
सी टी एम यानी क्लिनजर, टॉनिक और मॉइस्चराइज़र।
जी।
आपको अब क्या होता, सबको जल्दी होती है अपना जॉब पे जाने की। भैया आप जॉब पे जा रहे हो, धूल मिट्टी में जा रहे हो, सन पे जा सन के सामने जा रहे हो, सी टी एम अगर आपने यूज़ करा होगा तो आपको स्किन की पूरी प्रोटेक्शन मिलेगी। बारिश आती है तो सब लोग छाता क्यों लगाते हैं? बारिश से बचने के लिए लगाते हैं ना।
बिल्कुल सही बात है ये तो। जी
तो आप ये कह सकती हो सिंपल लैंग्वेज में कि हाँ, सी टी एम हमारी स्किन का एक अम्ब्रेला है, छाता है।
जी।
आप उसे यूज़ करोगे तो आप कभी भी स्किन इतनी जल्दी डैमेज पहली बात तो होगी नहीं।
अच्छा, कभी-कभी होता है कि किसी किसी को टोनर जो होता है वो सूट नहीं करता है, तो उसमें उसको क्या करना चाहिए?
पहले सबसे पहले तो अपनी स्किन के बारे में जानिए, आपकी स्किन है कैसी, नॉर्मल है, ड्राई है, ऑयली है। बहुत से लोग कहते हैं स्किन सेंसिटिव है। स्किन दो ही तरह की होती है, ऑयली और ड्राई, ठीक है, सेंसिटिव हमारी डाइट के अकॉर्डिंग, हमारी हेल्थ के अकॉर्डिंग स्किन चेंज होती है।
ड्राई जी। जी।
बचपन में स्किन तो बेबी स्किन होती है, बड़े होते होते स्किन के तो सेंसिटिव स्किन और ये सब स्किन टाइम टाइम से चेंज होती रहती है।
बिल्कुल बिल्कुल जी। कुछ लोग आज भी मैंने देखा है कि फेस वॉश यूज़ नहीं करते हैं, वो जॉनसन बेबी का सोप अभी भी यूज़ करते हैं।
आप तीन सौ पैंसठ दिन एक ही खाना कैसे खा सकते हो? आप एक सब्जी को दो बार भी खाने में आपको वो अजीब लगता है, तो आप एक ही फेस वॉश को कैसे इतना टाइम यूज़ कर सकते हो?
जी।
मौसम चेंज होते हैं, आपकी एज के अकॉर्डिंग आपके में बीमारियाँ भी बहुत होती हैं, उस अकॉर्डिंग आप दवाइयाँ भी चेंज करते हो, तो अपने स्किन के प्रोडक्ट भी चेंज करो।
तो फेस वॉश भी मतलब मौसम के अकॉर्डिंग चेंज करना चाहिए।
हाँ, मौसम के अकॉर्डिंग चेंज करने चाहिए। इवन फेस वॉश क्या है, मैं तो कहती हूँ नॉर्मली लोग क्या कहते हैं, हमें एक फेशियल सूट करता है तो वो उसी फेशियल को कंटिन्यू करता है।
बिल्कुल करवाते हैं, कुछ लोग होते हैं ऐसे।
ऐसा नहीं होना चाहिए। अपनी एज के अकॉर्डिंग, अपने वेदर के अकॉर्डिंग और सबसे बड़ी बात तो बजट के अकॉर्डिंग। क्योंकि
अच्छा, आपने वेदर की बात कर ली है, अब वेदर की बात है तो अब बरसात और फिर अभी ये विंटर का सीज़न आने वाला है, तो उसमें लोगों को कैसे अपनी स्किन की केयर करनी चाहिए? क्योंकि मोस्टली लोगों की ना फेस की जो स्किन होती है वो ड्राई हो जाती है, फटने लग जाती है।
हम्म अपने जो ज़्यादा से ज़्यादा स्किन को नरिशमेंट करना चाहिए।
जी।
वैसे तो सही बताऊँ, ये सब तो कहने का है कि विंटर में ही हमारी ड्राई होती है, आज की तारीख में तो समर में भी ड्राई होती है।
जी। जी।
मोस्टली तो आ, हम लोग एसी के एसी में ज़्यादातर रहते हैं, ऑफिस हुआ, घर हुआ, गाड़ी हुआ, तो आप विंटर हो या समर समर हो, सी टी एम प्रॉपर अपनी स्किन के अकॉर्डिंग यूज़ करोगे तो कभी स्किन आपकी ड्राई नहीं होगी।
जी। जी। अच्छा, कुछ लोग होते हैं कि बाहर के जो प्रोडक्ट होते हैं वो यूज़ करने में थोड़ा सा हिचकिचाते हैं, सोचते हैं कि कहीं हमारी स्किन ख़राब ना हो जाए, बहुत ज़्यादा मतलब टेंशन में रहते हैं। तो होम रेमेडी क्या यूज़ करनी चाहिए, आप थोड़ा इसके बारे में विस्तार से बताएँगे? बताएँगे।
देखो, होम रेमेडी मैं इसलिए ज़्यादा सजेस्ट नहीं करती हूँ क्योंकि आजकल होम रेमेडी भी प्योर नहीं आती है, सब में मिलावट तो होती होती है। और ऊपर से अगर एक की स्किन कैसी है, एक को चीज़ कोई सूट कर रही है तो दूसरे को, किसी को पपाया सूट करा तो उसने सबने पपाया यूज़ करना स्टार्ट कर दिया।
बिल्कुल। जी।
भैया मुझे पपाया सूट कर गया तो ज़रूरी नहीं है कि पपाया आपको भी सूट कर जाए, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है। तो पहले सबसे पहले आप अपनी स्किन के बारे में जानिए। जैसे हमें कोई बीमारी होती है तो हम सबसे पहले एक डॉक्टर देखते हैं कि गायनिक पे जाना है या तो सबसे पहले आप अपनी स्किन के बारे में जानिए कि आपको सूट क्या कर, और वो टाइम टाइम पे आपको किसी भी ब्यूटिशियन से, किसी भी मेकओवर आर्टिस्ट से आपको मिलते रहना चाहिए ताकि ताकि आप टाइम।
जी। अच्छा, अच्छा, कुछ लोग होते हैं कि पैसा बचाने के चक्कर में आ, ऐसे प्रोडक्ट यूज़ करते हैं जो मतलब कंपनी के नहीं होते हैं, तो उसमें उनकी स्किन खराब हो जाती है, तो उसमें लोगों को क्या करना चाहिए?
ये तो बहुत गलत होता है, वैसे करना नहीं चाहिए, क्योंकि आप जब बिना डॉक्टर की, की उसके
क्योंकि क्योंकि बजट को बचाने के चक्कर में वो लोग ये काम ज़्यादा करते हैं कि हम लोग मेकओवर आर्टिस्ट के पास ना जाकर हम अपने ही खुद, कोई उनको सजेस्ट करता है कि ये कर लेना चाहिए, तो वो वही सी बातों में आके ये सब कुछ करने लग जाते हैं।
तो उसका रिजल्ट किसी को देखकर भी आपको कोई प्रोडक्ट यूज़ नहीं करनी चाहिए, कभी भी बिना आपकी स्किन के जानकारी के भी आपको कोई प्रोडक्ट यूज़ नहीं करने चाहिए, क्योंकि आप सस्ते में जाओगे या आप सोचोगे कि इसको ये क्रीम अगर यूज़ करने पे अगर रिजल्ट मिल रहा है तो मुझे भी मिलेगा, ऐसा कोई कंपलसरी नहीं है। आप पहले अपना पूरी स्किन को देखिए और अच्छे ब्रांड के और अच्छी क्वालिटी के प्रोडक्ट यूज़ करिए।
अच्छा, लड़कों में और लड़कियों में, मतलब दोनों में ही मुहासों की जो दिक्कतें होती हैं बहुत ज़्यादा होती हैं, और वो लोग क्या करते हैं कि वो अपने हाथों से ही या तो फिर उसमें कुछ ना कुछ एक्सपेरिमेंट करते हैं या फिर बाहर से कोई ट्यूब व्यूब ला के किसी केमिस्ट वाले से पूछ के लगा लेते हैं। उसमें उन लोगों को क्या करना चाहिए?
कील मुहासे देखो दो तीन तरह से होते हैं। लेडीज़ में तो ख़ास तौर पर जब हार्मोन्स चेंज होते हैं तो ज़रूरी नहीं है कि यंगस्टर की स्किन पे ही आए, और ये भी कोई ज़रूरी नहीं है कील मुहासे की ऑयली स्किन पे ही आते हैं, ये कोई कंपलसरी नहीं है, आपकी ड्राई स्किन पे भी कील मुहासे आ सकते हैं। आपके हार्मोन्स पे है या कोई आपकी बीमारी की वजह से हो रहे हैं या आपके सर में डैंड्रफ हो रहा है तो भी, भी कील मुहासे आते हैं। तो पहले आप मुहासे की तो पहले आप बीमारी सोचिए कि आपको हो किस वजह से रहा है, तब आप ट्रीटमेंट करिए, ना कि आप किसी भी मेडिकल से या किसी भी चीज़ से आप अपने मुहासों का ट्रीटमेंट करिए।
अच्छा, डैंड्रफ की बात हुई तो हम लोग अब हेयर्स पर आ जाते हैं। हेयर फॉल बहुत रहता है, चाहे वो लड़का हो चाहे लड़की हो, और बहुत ज़्यादा दिक्कत में रहते हैं लड़के लड़कियां कि हमारा हेयर फॉल हो रहा है, ये हो रहा है, वो हो रहा है।
जनरली
डॉक्टर्स पर जाते हैं, वो मेडिसिन लिख देते हैं लंबा चिट्ठा, उसमें भी वो टेंशन में आ जाता है कि हम ये खाएं या ना खाएं, हमारे बॉडी में कोई इसमें प्रॉब्लम ना हो जाए अगर हम मेडिसिन ले रहे हैं, उसमें क्या करें?
जनरली आजकल हेयर फॉल तो नॉर्मल प्रॉब्लम सी हो गई है। जैसे बीमारियों में एक थायराइड और डायबिटीज़ सी हो गई है ना, ऐसे हेयर फॉल की प्रॉब्लम हो गई है। अब हेयर फॉल के लिए पहले मैं वही जैसे कील मुहासों के लिए था वैसे मैं हेयर फॉल के लिए बोलूँगी। सबसे पहले तो हमारा जो शेड्यूल है ना लाइफ का वो ख़राब हो चुका है। हम फास्ट फूड पे रहते हैं, सुबह लेट तक सोते हैं, रात को लेट तक नाइट तक हम काम करते हैं। तो पहले की लेडीज़ हो अपने बाल बांध के रखती थी, ठीक है, वो कभी बाल खुले नहीं छोड़ती थी।
बिल्कुल।
एक हफ्ते में हफ्ते हफ्ते बार हम वर्किंग, हम हफ्ते में चार बार हम सर धोते हैं, बाल खुले हमेशा हमारे रहते हैं, जनरली रहते हैं भाई, हमारा बाल बांध के चलेंगे तो हमें भी अच्छे नहीं लगेंगे। तो जब जाहिर सी बात है जैसे जैसे लोगों की बीमारियां बढ़ रही है, लोगों की उम्र कम हो रही है, ऐसे ऐसे हेयर फॉल भी इसी वजह से ज़्यादा हो रहा है, लोगों के हेयर भी कम हो रहे हैं।
अच्छा, हेयर फॉल में आ, कुछ ये भी होता है कि लोग ज़्यादा टेंशन लेते हैं, उस वजह से भी हेयर फॉल होता है।
हेयर फॉल ज़्यादा टेंशन लेने से भी हो सकता है, हेयर फॉल हार्मोन्स होने की वजह से भी हो सकता है, हेयर फॉल थायराइड की वजह से भी हेयर फॉल बहुत होता है।
तो उसमें यूज़ क्या करना चाहिए?
और नॉर्मली लेडीज़ में विटामिन डी की कमी होती है तो भी हेयर फॉल बहुत होता है।
तो विटामिन डी की कैप्सूल्स खानी चाहिए।
अब फिर मैं वही बोलूँगी, आप गायनिक को दिखाइए, पहले आप उसकी जड़ जानिए कि है किसी भी चीज़ को, चाहे स्किन प्रॉब्लम हो, हेयर प्रॉब्लम हो, आप बिना वजह से आप कोई भी मेडिसिन नहीं खाइए।
ये भी एक अच्छा जो बोल रही हैं ऐना जी कि आप बिना किसी कंसल्ट करें कोई मेडिसिन ना लें, आप पहले या तो अपने मेकओवर आर्टिस्ट से पूछ लें या फिर किसी डॉक्टर पर जाकर सलाह लें। तो ऐना जी, आपको इस इंडस्ट्री में कितना समय हो चुका है?
मुझे इस, इस इंडस्ट्री में आपको 14 से 15 ईयर हो गए हैं।
अच्छा, 14-15 साल से आप इस इंडस्ट्री में हैं और जो महिलाएं हो चाहे पुरुष हो, आप उनको और ज़्यादा सुंदर, वैसे तो वैसे सुंदर सभी होते हैं पर उनको और ज़्यादा सुंदर बना देती हैं।
जी।
अच्छा, ये आपका काम है।
जी।
और बताइए, अभी तक आप कितने लोगों का मेकअप कर चुकी हैं?
इसकी तो मैं शायद कोई काउंटिंग नहीं कर सकती, क्योंकि हम लोग जब बोले तो अगर एक कॉन्ट्रैक्ट लेते तो एक शादी में आप कहो कि कितने गेस्ट आते हैं, जब एक शादी में आप गेस्ट लिस्ट बनाते हो तो उसकी लिमिट तो हम तो सीज़न में कितनी शादियाँ करते हैं उसकी भी कोई वो नहीं है, इसकी तो काउंटिंग शायद ही हो सके मुझे पास।
अच्छा ऐना जी, हमारे दर्शकों को अगर आपसे कांटेक्ट करना हो तो आप थोड़ा वो भी बता दीजिए हमारे दर्शक अब ये शो देखने के बाद तो सब आपसे कांटेक्ट करना ज़रूर चाहेंगे।
मुझसे कांटेक्ट करना है तो आप मेरे को इंस्टा आईडी पे फॉलो कर सकते हैं, डीएम कर सकते हैं, मेल पे आप डीएम कर सकते हैं। मेरी इंस्टा इंस्टा आईडी नव्या मेकओवर है, Navya N A Y double A slash makeover.
अच्छा ऐना जी, आपका नाम कुछ कुछ लोग ऐना बोलते हैं, कुछ एनी बोलते हैं, इसके बारे में भी थोड़ा मेरे दर्शकों को बता दीजिए कि आपका नाम क्या है।
मेरे नाम को लेके तो खैर ये आपने अच्छा क्वेश्चन करा है। मेरे नाम को लेके लोगों को बहुत इशू रहता है कि एना मोमडन है कि क्रिश्चियन है, एना नाम कहाँ से है।
जी।
एक्चुअली घर वालों ने नाम रखा था, मदर को योगेश नाम रखा था।
अच्छा।
मेरा ओरिजिनल नाम योगेश है ऑन डॉक्यूमेंट। अब हम लोगों में पंजाबियों में जब शादी होती है तो नाम चेंज होता है शादी पे।
जी।
ऐना मैं पंजाबी फैमिली से बिलोंग हूँ और ऐना नाम मेरा खुद का रखा हुआ है। तो ये मुकाम, ये नाम मैंने खुद से अपने आप में ही क्रिएट करा हुआ है ये नाम।
एक महिला जो होती है वो अगर चाहे तो आसमान को भी छू सकती है, बस अपने अंदर एक दृढ़ संकल्प होना चाहिए। उसी दृढ़ संकल्प को लेते हुए हमारे साथ ऐना जी हैं और उन्होंने हमें त्वचा की केयर करना सिखाया, उसके बारे में विस्तार से बताया। तो ऐना जी, आप हमारे स्टूडियो में आए, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।